हेलो दोस्तों, नमस्कार। स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel rewantraj mathematics में। दोस्तों, रीट लेवल सेकंड के बारे में बात करेंगे, waiting list के बारे में बात करेंगे और reet level 2 की जो वेटिंग है वो कब आने वाली है और कितने पद खाली है। तो दोस्तों आप देख रहे हैं 6000 पद खाली है। सभी युवाओं के लिए खुशखबरी है, रीट लेवल सेकंड की जो waiting list है वो जल्द ही जारी हो जाएगी। इसी विषय में मैं ब्रेकिंग न्यूज़ लेकर के आया हूं। दोस्तों यदि आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, क्योंकि शिक्षा और रोजगार से संबंधित हर एक खबर आपको इस चैनल पे सबसे पहले मिलेगी। तो चलिए दोस्तों देखते हैं क्या है पूरी खबर। तो दोस्तों जैसा कि आप देख रहे हैं, तृतीय श्रेणी शिक्षक भर्ती 2018, 28,000 पदों पर निकली भर्ती, 6,000 खाली रह गए, अब वेटिंग वालों को मौका। बीकानेर राज्य में 28,000 पदों पर निकाली गई तृतीय श्रेणी शिक्षक भर्ती 2018 लेवल सेकंड में करीब 6,000 पद खाली रह गए हैं। अब इन पदों पर waiting list वाले अभ्यर्थियों को मौका मिलेगा। इसके लिए प्रारंभिक शिक्षा निदेशालय स्तर पर काम चल रहा है। रिक्त रही इन 6000 सीटों को भरने के लिए एक बार फिर से चयन रीशफल कर आरक्षित सूची जारी कर दी जाएगी। चयन रीशफल होने के बाद अभ्यर्थियों को मेरिट के आधार पर फिर से जिलों का आवंटन होगा। हालांकि पूर्व में कार्यरत शिक्षकों से जिला आवंटन से पूर्व सहमति मांगी गई है। विभागीय अधिकारियों ने बताया कि चुनावी आचार संहिता से पहले वेटिंग वाले अभ्यर्थियों को नियुक्ति की तैयारी चल रही है। 2-3 दिन में अभ्यर्थियों को नियुक्ति की संभावना जताई जा रही है। उधर नियुक्ति में विलंब से waiting list वाले अभ्यर्थियों में नाराजगी है। अभ्यर्थी पिछले 4 दिन से प्रारंभिक शिक्षा निदेशालय के चक्कर लगा रहे हैं, लेकिन उन्हें कोई संतोषजनक जवाब नहीं मिल रहा है। अभ्यर्थियों ने कहा है कि यदि शीघ्र ही नियुक्ति आदेश जारी नहीं हुए तो शिक्षा निदेशालय के सामने धरना प्रदर्शन करेंगे। दोस्तों आप देख सकते हैं कि 28,000 पदों पर जो भर्ती निकाली गई थी रीट लेवल सेकंड के लिए, अब उसमें 6000 पद खाली रह गए हैं। तो 6000 पदों पर जो waiting list है वो बहुत ही जल्द जारी कर दी जाएगी। दोस्तों जैसे ही जारी होगी आपको इस चैनल पर सबसे पहले खबर मिल जाएगी। दोस्तों चैनल को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। धन्यवाद।